पंचतंत्र कहा गया है। और पंचतंत्र में पाँच भाग हैं, मित्र लाभ, काकोलूकीयम आदि। तो उसी पंचतंत्र में एक कथा है जिसको देव शर्मा राजा के पुत्रों को सिखा रहे हैं कि भय क्या होता है। और उन्होंने लिखा कि ये पंचतंत्र कई देशों के यूनिवर्सिटियों में पढ़ाया जाता है, संस्कृत में है और जितने हमारे धर्मशास्त्र पुराणों के अच्छे अच्छे श्लोक हैं, वो सब उसमें संग्रहित किए गए हैं। तो एक कथा उससे छोटी सी है, हम केवल स्मरण करा रहे हैं। राजा के पुत्रों को सुधारने के लिए, नालायक पुत्रों को मार्ग पर लाने के लिए पंचतंत्र की एक कथा श्री देव शर्मा ब्राह्मण राजा के पुत्रों को समझा रहे हैं, सुना रहे हैं। एक जंगल में एक शेर रहता था, जंगल का राजा शेर है। तो जंगल में शेर रहता था और एक दिन उसी जंगल में हर प्रकार के प्राणी रहते हैं। तो उसी जंगल में एक सियार था तो उसकी पत्नी जो सियारिन थी, उसके बच्चे देने का समय हो गया। तो सियारिन ने सियार से कहा कि ये बतलाओ, हमको बच्चों को जनना है, जन्म देना है। तो कोई सुरक्षित जगह बताओ जहाँ हम बच्चों को जन्म दें। तो उसने कहा कि ठीक है, वो ले गया। तो शेर की जो गुफा थी, माद थी, कहा ये सबसे सुरक्षित है, यहाँ कोई आएगा नहीं, यही बच्चों को जन्म दो। अरे उसने कहा, शेर आएगा, मार के खा जाएगा, बच्चे भाग नहीं पाएँगे, एक दो तो है नहीं, दस पाँच होंगे। अरे उसने कहा, तुम चिंता मत करो, तुम्हारे बच्चे हैं, मेरे भी बच्चे हैं। सियारिन बहुत कही, लेकिन सियार कहा कि तुम चिंता तनिक भी मत करो, जो मैं कहूँगा वही करना। कहा, ठीक है, शेर जाता है शिकार खेलने। दो चार दिन बाद गुफा में आएगा, खा पी के दो दिन, तीन दिन लेटा रहता है। तो वहाँ जाकर के उसने बच्चों को जन्म दिया। सियारिन के पाँच सात बच्चे हुए। और अभी वो बेचारे दस दिन के नहीं हुए कि एक दिन शेर अपनी गुफा में माद में आया और उसको आते हुए देखकर सियारिन डर गई। सियार से कही, अब तो जान बचाना मुश्किल है, जंगल का राजा है, मारेगा, मर जाएँगे हम लोग। अरे उसने कहा, तुम चिंता मत करो, जब शेर पास में आ जाएगा तो बच्चों को नाखून से बकोटना, नोचना। तो जब नाखून मारोगी तो सब चिल्लाएँगे एक साथ, और जब चिल्लाएँगे तो मैं गरज के पूछूँगा कि बच्चे क्यों रो रहे हैं, तो तुमको एक ही वाक्य बोलना है कि बच्चे शेर का मांस मांग रहे हैं। उसने कहा कि ठीक है।
शेर जो है, जब गुफा के थोड़ा पास में आया तो सियारी ने जल्दी से बच्चों को नाखून से बकोटा मारा। सब लगे एक साथ चिल्लाने। तो सियार जो है पत्तों में पैर चला करके खड़खड़ा के पूछा, बच्चे क्यों रो रहे हैं? सियारी ने कहा, बच्चे शेर का मांस मांग रहे हैं, भूखे हैं। कहा, बस बस, चिंता मत करो, शेर आ गया, अभी मैं मार के लाता हूँ। शेर सुना, गजब की बात है, सारे जंगल का राजा मैं हूँ और हमारे भी मांस को खाने वाला कोई पैदा हो गया है। सोचा कौन प्राण देने जाए, कहीं भी रह लेंगे गुफा में, वहीं से लौट गया। क्यों जाना? हो सकता है शेर को भी सवा शेर मिलते हैं। जब लौट के जाने लगा, लेकिन भयभीत था, जल्दी जल्दी जा रहा था तो पेड़ पर बानर बैठा रहा जंगल में। उसने कहा, राजा साहब नमस्कार, कहाँ जा रहे हो? कहा, अरे हमारे गुफा में कोई सवा शेर आ गया है जिसके बच्चे शेर का मांस खाते हैं और हमको मार देगा, इसलिए मैं दूसरे गुफा में कहीं रह लूंगा। अरे बंदर ने कहा, आप भी विचित्र हैं, वो शेर है ही नहीं, न सवा शेर हो तो सियार है और आप डर रहे हो। कहा, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो शेर है, उसके बच्चे शेर का मांस खाते हैं तो सवा शेर होगा। कहा, अरे हमारी बात मानिए, विश्वास करिए, जाइए, इतना डरते हो राजा होकर। अब फिर हिम्मत बांधा, लौट करके आया गुफा की ओर। जब गुफा के पास पहुंचा तो सियारी ने देख लिया, कहा अब तो बचना मुश्किल है क्योंकि दोबारा आ गया है, अब तुम्हारी जुक्ति काम नहीं करेगी। सियार ने कहा वही काम करो। फिर उसने बच्चों को बकोटा, सब एक साथ चिल्लाने लगे। तो सियारिन से सियार ने पूछा, बच्चे क्यों रो रहे हैं? अरे उसने कहा, तुम कहे थे शेर का मांस लेके आएंगे और दिए नहीं, शेर भाग गया। कहा तुम चिंता मत करो, मेरे मित्र बानर ने यहां भेज दिया है उसको, अब हमको देरे नहीं लगनी, दो मिनट में मार देते हैं, क्योंकि पीछे से सियार देख लेता था सब। शेर सोचा कि बनरा हमें फंसाया, वो बेवकूफ कह दिया जाओ तुम, तो वो तो अपने पेड़ पर बैठा है। अब बड़ी हिम्मत उम्मत बांध करके वो जब आ रहा था, लेकिन जब यह सुना कि बंदर मेरा मित्र है, उसने भेजा है, तब भागा बड़ी तेजी से। और जब पेड़ के नीचे गया तो बंदर कूद के नीचे आ गया। कहाँ कहाँ भागे जा रहे हो? कहा मूर्ख बनाते हो हमको, तुम दोनों मिले हो, हमको मरवाना चाहते हो, हम एकदम नहीं सुनेंगे, हम दूसरे जंगल में चले जाएं। अरे सियार ने कहा, इतने बड़े बलवान वीर पुरुष होके हम सबके आप राजा हैं, हमारा गौरव है, और इतना डर रहे हो, भाग रहे हो। अरे उसने कहा, सबके देह परम प्रिय स्वामी, मार देगा कोई, क्या फायदा है। बंदर ने कहा, नहीं नहीं, चिंता मत करो, चलो। तो शेर ने कहा, चलो तुम भी चलो साथ में। कहा कि ठीक है। लेकिन फिर शेर सोचा कि अगर मान लिया उसने आक्रमण किए तो कूद के बंदर पेड़ पर चढ़ जाएगा, हम कहाँ जाएंगे, मारे जाएंगे। तो शेर ने कहा कि ऐसे नहीं, पहले रस्सी बनाओ और रस्सी से बांधो अपने को हमारे पीठ में। तो रस्सी से पीठ में बांध लिया और ले करके गया। अब सियारी ने शेर सियार से कहा कि देखो अब नहीं बचना, बनरा भी आ रहा है। अरे उसने कहा आने दो। फिर बड़ी तेजी से खरखराया, बानर यहां समझाते ले जा रहा था। जब खरखराया तो सियार बोला गरज के कि बन, बच्चे क्यों रो रहे? उसने कहा शेर के मांस मांग रहे। कहा चिंता मत करो, अब बंदर मेरा मित्र काम बना दिया है। हम कहे थे कि अगर शेर न आवे तो बांध के ले आना, और अब वो बांध के ला रहा है तो काम है बना। अब शेर सोचा कि हमको बांध के ले चल रहा है, बेवकूफ हमें मरवाएगा। अब वो भागा वहां से डर के मारे। बंदर ने कहा अरे डरो नहीं, झूठे कह रहा है। कहा नहीं नहीं, हम समझ गए तुम्हारी बात। अब जब शेर सरपट भागा तो बानर राम बधे थे, गिर गए, जय सिया राम हो गए, दूसरे जंगल में चला गया। सियार के बच्चे बच गए। बुद्धिर्यस्य बलम तस्य निर्बुद्धिस्य कुतो बलम। तो यहां सबसे बड़ी बात यह है कि शेर जैसे बलवान प्राणी के हृदय में भय घर कर गया है, और ऐसा भय घर कर गया है कि उसके निवारण का उपाय कोई नहीं सूझ रहा है। और यही दशा राजा परीक्षित की है। सर्प काट लेगा, हम लोग कोई भी सर्प नहीं देखे, देखे भी होंगे एक बार फुफकार के दौड़ा ले तो बड़े बड़े की हिम्मत छूट जाती है। और परीक्षित को ये भय है कि एक तो भयानक तक्षक नाम का नाग और वो मुझे काट लेगा, मेरी मृत्यु, यही चिंता उनको सताए जा रही है। और इस भय को निकालने के लिए शुकदेव जी को सात दिन सात रात लगातार।